हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं लेकर आई हूँ soya afgani की रेसिपी। ये बनाने में बहुत सिंपल रेसिपी है, हेल्दी रेसिपी है और आपको बिल्कुल झटपट बन के तैयार हो जाएगी कि पता ही नहीं चलेगा। बस इसमें कुछ सिंपल से स्टेप्स हैं, उनको हमें फॉलो करना है। तो बिना ज़्यादा देरी करे चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी बनाना। पर उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके एक सब्सक्रिप्शन से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी बनाना। इसके लिए सबसे पहले मैंने जो है सोया को थोड़े दो से चार बार जो है मैंने इसको भिगो कर अच्छे से साफ़ कर लिया था, पानी में धो लिया था। उसके बाद हम इसको प्रेशर कुकर में डालकर इसमें डाल देंगे जितन जितना हमारा सोया है उतना ऑलमोस्ट उतना ही पानी। उसके साथ मैंने यहाँ पे एक तेज़ पत्ते का इस्तेमाल करा है और थोड़ा एक टुकड़ा अदरक का मैंने कद्दूकस करके लिया है और आधा चम्मच हम यहाँ नमक इस्तेमाल कर रहे हैं। ध्यान रहे कि नमक थोड़ा क्वांटिटी में कम ही इस्तेमाल करें क्योंकि हमें आगे भी उसका इस्तेमाल करना होगा, अदरवाइज़ वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो अब हम इसमें एक विसल लगा लेंगे हाई फ्लेम पर। ये ज़्यादा पकने में टाइम नहीं लेता है। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। यहाँ पे हम तैयार कर लेंगे marination के लिए ग्रेवी। तो यहाँ पे मैंने एक बंच लिया है धनिया का, उसी में हम डाल देंगे अपनी दो हरी मिर्चें। और क्योंकि हमने इस्तेमाल पहले भी करा हुआ है अदरक को, तो यहाँ पे मैं बहुत ही छोटा टुकड़ा अदरक का इस्तेमाल करने वाली हूँ। इसी के साथ हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे आठ से दस काजू। ये हमारी ग्रेवी को थिक करेगा और उसमें बहुत ही रॉयल सा अच्छा सा फ्लेवर भी देगा। तो इन सारी चीज़ों को हम कर लेंगे ग्राइंड और मिक्सी में इसका एक पेस्ट, स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। इसके बाद मैंने एक बोल लिया है, इसमें मैंने लिया है यहाँ पे घर का दही मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, उसका पानी नहीं लिया है मैंने, मोटा मोटा बिल्कुल एक हंग कर्ड की तरह इस्तेमाल कर रही हूँ, उसका पानी हटा के। यहाँ पे इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा आ, काली मिर्च। काली मिर्च के साथ ही मैंने यहाँ पे काली मिर्च को मैंने इस्तेमाल करा है एक चौथाई चम्मच, उसके साथ आधा चम्मच गया है इसमें जीरा पाउडर और आधा ही चम्मच मैंने यहाँ पे इस्तेमाल करा है चाट मसाला और उसके साथ ही आधा चम्मच यहाँ पे मैंने डाल रही हूँ गरम मसाला और आधा ही चम्मच डाल रहे हैं हम यहाँ पे लाल मिर्च। क्योंकि हमने दही को जो जिस दही का हम यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं वो बिल्कुल भी खट्टा नहीं होना चाहिए, तो उसमें अच्छा सा एक फ्लेवर देने के लिए यहाँ पे मैंने चाट मसाले का इस्तेमाल करा है। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है, आप उसका इस्तेमाल नहीं करना चाहते, तो उसकी जगह पे आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं आधा नींबू का। उसके बाद जो हमने यहाँ पे ग्रेवी बनाई थी, जो पुदीने की सॉरी धनिए की जो चटनी सी बनाई थी, उसको हमने इसमें मिक्स कर दिया है। तो हमारी marination रेडी है। और उसके बाद हमने इसमें ऐड कर दिया है अपना सोयाबीन। ये अच्छे से बॉईल हो गया है। मैंने सोयाबीन को बॉईल करने के बाद जो एक स्टेनर में निकाल के उसका एक्सेस वाटर जो भी था, उसमें जो भी ज़्यादा पानी था उसको रिलीज़ कर दिया था हाथ से, क्योंकि वो ठंडा करके मैं इसमें इस्तेमाल कर रही हूँ सोयाबीन को, तो मैंने एक्सेस वाटर को अपने हाथ से स्क्वीज़ आउट कर दिया था।
अब सारी चीज़ों को हम कर देंगे मिक्स। तो ये हमारी marination हो गई है रेडी। अगर आपके पास टाइम है और आप इसको डिनर में बना रहे हैं तो आप इसको 30 मिनट के लिए छोड़ दें मैरिनेट करने के लिए। अदरवाइज़ आप इसको उसी टाइम पे इंस्टेंटली भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम इसको करेंगे शैलो फ्राई और सारे एक एक पीस को मैं सिंगल सिंगल अलग अलग डाल दूँगी ताकि इसमें जो हमारी marination है, मैरिनेट कर के लिए जो ग्रेवी है वो ज़्यादा इस इसमें ना यूज़ हो। तो इसको अच्छे से चला लेंगे। फ्लेम को यहाँ पे मैंने हाई रखा हुआ है और ये लमसम तीन से चार मिनट के अंदर जो है ये बहुत ही अच्छे से जो है कुक हो जाएंगे, उनकी गोल्डन कलर इन पे आ जाएगा। हम इनको गोल्डन करना है, अच्छे से फ्राई कर लेंगे इसको, पर लगातार इनको चलाते रहें। और देखिए इसने जो भी इसमें ऑयल था उसको भी एब्ज़ॉर्ब कर लिया है। तो यहाँ पे हमारी जो सोयाबीन है वो अच्छे से फ्राई हो गई है, शैलो फ्राई हमने उनको कर लिया है। अब दूसरे पैन में हम डालेंगे थोड़ा ऑयल, क्योंकि ऑयल की क्वांटिटी हम पहले भी काफ़ी यूज़ कर चुके हैं उनको शैलो फ्राई करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने ऑयल की क्वांटिटी को बिल्कुल कम रखा हुआ है। अब यहाँ पे मैंने डाल दिया है एक दालचीनी, उसके साथ मैंने यहाँ पे डाली है दो से तीन लौंग, और इसमें सिर्फ इतने ही मसालों का यहाँ पे हमें इस्तेमाल करना है। तेज़ पत्ता का हम पहले यूज़ कर चुके थे तो इसलिए हम उसको यहाँ पे यूज़ नहीं कर रहे हैं। और जो हमारी marination बची हुई है उसको हम इसमें ऐड कर देंगे ऑयल में, क्योंकि हमने इसमें काजू का इस्तेमाल करा है तो इसने कहीं पे भी वाटर रिलीज़ नहीं करा है। ग्रेवी हमारी काफ़ी थिक है तो इसको मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दूंगी ताकि ये बहुत ज़्यादा थिक ग्रेवी रेडी ना हो। अगर आपको इसको चावल के साथ खाना है तो आप इसकी ग्रेवी को और ज़्यादा पतला कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इसको पराठे और रोटी के साथ इस्तेमाल करने वाली हूँ, तो मैं इसकी थिकनेस जो है, इसकी कंसिस्टेंसी जो है ना मीडियम रखूँगी, ना ज़्यादा थिक होगी ना ज़्यादा लिक्विड होगी। अब इसको चलाते हुए इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसको थोड़ा सा ढक के इसमें सिर्फ बॉईल आने देंगे, जो कि दो से तीन मिनट का टाइम लेगा। अब देखिए इसमें आ गया है अच्छे से बॉईल। देखिए बॉईल आने के बाद अब इस स्टेज पर जो है मैं यहाँ पे ऐड करूँगी आधा चम्मच, आधे से चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने यहाँ पे लिया है नमक, क्योंकि हमने और किसी स्टेज में हमने सिर्फ बॉईल करते टाइम नमक का इस्तेमाल करा था और अब हम लास्ट स्टेज पर नमक का इस्तेमाल कर रहे हैं। हर स्टेज पर अगर हम नमक का यूज़ करते तो इसमें नमक ज़्यादा होने के चांसेस बढ़ जाते, तो इसलिए मैंने सिर्फ बॉईल करते हुए नमक का इस्तेमाल करा था और यहाँ पे डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपनी शैलो फ्राई करा हुआ सोयाबीन और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आप इसको थोड़ा और पतला रखना चाहते हैं चावल के साथ खाने के लिए तो इस स्टेज पर भी आप इसमें जो है गर्म पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए इस तरह का ये रेडी हुआ है, क्योंकि इसमें हमने काजू का इस्तेमाल करा है तो वो इसकी ग्रेवी को काफ़ी थिक करता है। तो एक और बार बॉयल देने के बाद, जिसमें कि हम मुझे टाइम लगा है करीब दो मिनट का, हमारी सब्ज़ी जो है हमारी soya afgani बनकर बिल्कुल रेडी है।
ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है और अगर आप प्याज खाते हैं, प्याज का इस्तेमाल करते हैं, तो जब हमने धनिए का ग्रेवी बनाया था, धनिए का हमने पेस्ट बनाया था, उस स्टेज पर आप इसमें प्याज का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाती है। Thanks for watching.